कि अपिर से आपका एक बार स्वागत है मारे यूट्यूब चैनल में आज का टॉपिक है बड़ा सपना देखो मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्याएकर मैं मनोविकार सेख्स रोग सम्मोन ददा व्यसन मुक्ति तग्यों महाराष्ट में आकोला नाकपूर पुने और मुंबई यहां हमारे होस्पिटल से और मनोविकार सेख्स रोग सम्मोन ददा व्यसन मुक्ति तग्यों में करके प्रक् को inspire करना motivate करना counseling करना यह भी मेरा फर्ज में समझता हूं कि मैंने सपना जितना सोचा था उतना में अमिर बन गया मैंने जितना सपना सोचा था सपने में जितना देखा था उतना में अमिर बन गया मगर दुर्भागे की बात यह है कि मैंने सपना ही छोटा देखा था प्राब्लेम क्या है कि हम सपने बड़े देखते ही नहीं है हमने सपने बड़े देखे ही नहीं है ऐसा बहुत है कि लो एम is a crime छोटा सपना देखना यह गुना है problem यह नहीं है कि हमने सपने बड़े देखे और हमने वो हासिल नहीं किए problem यह है कि हमने छोटे सपने देखे और वो हासिल किए मैं आपको प्रत्साइद करता हूँ बड़े सपने देखने के लिए कि बड़ा सपना देखो हमेशा बड़ा सपना देखो और वो हासिल करो ऐसा भोला जाता है कि आप चांद पे जाने का सपना देखो कुछ नहीं तो एकरा सितारा तो हाथ में आ जाएंगा मट्टी डेफिनेटली हाथ में आएंगी नहीं तो बड़ा सपना देखो जो असा मान्या और बहुत बड़े वेक्टी हुए धिरुभाई अंबानी जैक मा रामदेव बाबा आप नाम लोग जो भी बड़े बड़े लोग हो गए उन्हें बड़े बड़े सपने देखे और बड़े सपने देखके वहां तक वो पहुँश गए प्राब्लेम यह है कि हम छोटे सपने देखते और वो हासिल कर लेते आपने जो संभव है और जो सामान्य है उतना ही सपना देखा उसके ओपर ही आपकी नजर गई उतना ही आपने सोचा तो आपको जो संभव है और जो सामान्य है वो ही मिलेगा बड़ा मिलेगा नहीं तो फिर बड़ा सपना किसको देखते है बड़ा सपना उसको ही देखते है कि जो सपना सुनके यदि आजू-बाजू के पांच लोग आपको पागल नहीं बोलते है यदि आपके आजू-बाजू के पांच लोग आपके उपर हसते नहीं है किया रहे क्या बात कर रहा है ऐसा स संबों नहीं तु क्रेजी है बागल हो गया कुछ भी सोचता है ऐसा यहीं पांच लोग बोलते हैं अपना सपना बढ़ा है यह आपके आजबाजु के लोग बोलते कि यहां तुछ चोटा है तो डिफिनेटली जब आप सपना देखते हो बड़े लक्षन दिरधारित करते हो बड़े अधारित करते हो बड़े गोज रखते हो आपके आजबाजु के पांच लोगों को सुना उन्हें आपके उपर हसना चाहिए कि यह संभव नहीं है और होता क्या है कि जब जब आप सपना शेयर करते हो लोगों को बोलते हो तो लोग हसते हैं और वो हसने के बाद मे क्या बोलती है आपके अंतरात्मा की आवाज क्या है उसको सुनो और बड़ा सपना देखो बड़े गोल्स रखो और वह अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-7 एरिया में निर्धारित करो नमबर एक आपका करियर मतलब वेवसाय नमबर दो आपका अर्थारजन अर्थवेवस्ता उसमें क्या आपका गोल है नमबर तीन आपका रिक्रियेशन मतलब मनोरंजन नमबर चार आपके परसनल गोल्स या फिर आपके परपस क्या है नमबर पांच आपका स्वास्त्य कैसा ह हेल्थ आपके कैसी है, नमबर छे, आपके रिष्टे कैसे है, रिलेशन्शिप्स, और नमबर साथ, समाज के लिए आप योगदान क्या करते हो, तो इसे अलग-अलग शेत्र में आपके जो टारगेट से, आपके जो गोल से, आपके जो लक्ष है, वो निर्धारित करो, उसका आपने लिखा, तो उसे कुछ नहीं होगा, एक करोड़ का फ्लैट लेना, या एक करोड़ का फ्लैट में खरीदूँगा, या करोड़ का मकान में खरीदूँगा, ऐसले कि कुछ नहीं होगा, एक करोड़ का मकान आपने लिखा कि मैं खरीदने वाला हूँ, या फ्लैट खर अभी तक इतना ही सभी है काफी है काफी सारे लोग है कि जो सपने छोटे देखते हैं और सपने हसील करते हैं बड़े सपने देखो यह मेशेज आप सबतरव है लाओ आपके दोस्त के तरफ मतलब जित्ते लोगों को आप जान जान किए आपकी जित्ते वाटा सेप ग्रूप है Facebook के ग्रूप है सब क्यों पर यह करो मैं आपको आश्वा संदिलात हो कि हमारा देश महान बन जाएगा लोग बड़े सपने देखेंगे बड़ा हो पाएंगे बड़ा करेंगे हमारा देश तो आपके सबी ग्रूप के ओपर आपको अच्छा लगाए जरू सब्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो और जो बेल आइकॉन आता है न उसके ओपर हिट करो क्लिक करो ताकि मेरा जो वीडियो है वो मेरे वीडियो का इंटिमेशन सबसे पहले आपको आजाएगा हमारा